Hello guys so last video में हमने दो फ्लो चार्ट्स के बारे में जाना क्लोजिंग स्टॉक और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस इस फ्लो चार्ट में हम पढ़ेंगे treatment of prepaid expenses so prepaid का मतलब प्री पेड पे मतलब पे करना प्री मतलब इन एडवांस सो वो एक्सपेंस जो हम एडवांस में पे कर देते हैं। सो, अगर हमने एडवांस में पे कर दिया तो वो एक तरीके से हमारी तरफ़ से जा चुका है तो वो हम डिडक्ट कर देंगे क्योंकि हम पेमेंट कर चुके हैं। पेमेंट कर दिया तो हम लेस कर देंगे कंसर्न आइटम में से। फॉर एग्जांपल प्रीपेड सैलरीज अगर हमने सैलरीज अपने एम्प्लॉयज़ को एडवांस में पे कर दी हैं तो हम क्या करेंगे? पी एंड एल अकाउंट के डेबिट साइड में जाकर जहाँ सैलरीज का आइटम होगा उसमें से उसको डिडक्ट कर देंगे। एंड उसका अदर ट्रीटमेंट हम क्या करेंगे? तो उसको हम as it is asset side में बैलेंस शीट में शो कर देंगे prepaid salaries got it next हमारा आता है आपका accrued income so what is accrued income accrued income is due but not receive यानी वो इनकम जो आपकी ड्यू है, जिसके लिए आप सर्विसेज़ दे चुके हैं बट आपको अभी तक पेमेंट रिसीव नहीं हुई है। सो, ये आपकी इनकम है। इनकम जो आपको मिलनी है लेकिन नहीं मिली है कभी ना कभी तो मिलेगी। सो इसलिए हम इसको ऐड कर देंगे कंसर्न इनकम में। सो, इनकम हम कहाँ लिखते हैं? क्रेडिट साइड में पी एंड एल की। सो फॉर एग्ज़ाम्पल हमें कमीशन मिलना है अभी तक मिला नहीं है एक्रूड कमीशन है तो जो कमीशन का आइटम उधर गिवन होगा कमीशन रिसीव का हम उसमें जाकर के उसको ऐड कर देंगे ऐड कर देंगे एक एक्रूड कमीशन तो जैसे कि हमें पता है वो इनकम हमें मिलनी है तो वो हमारी एसेट्स कहलाएगी तो उसको हम अलग से एसेट साइड की बैलेंस शीट में शो कर देंगे that is accrued.